हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आप लोगों का M for maths में। तो दोस्तों आज हम देखने जा रहे हैं blood relation के अंदर pointing to a person type के क्वेश्चंस। जनरली दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चंस आपको बैंक और एसएससी के एग्जाम्स में देखने को मिलते हैं। तो आज के सेशन में हम यही देखेंगे कि कितना इजीली इस टाइप के क्वेश्चंस को हम सॉल्व कर सकते हैं। तो सेशन को स्टार्ट करने के पहले जल्दी से एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली अपडेट्स आपको यूं ही मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारे पास, pointing to woman Mayank said she is the only daughter of my wife's grandfather's only child, how woman related to Mayank. और ये ऑप्शन है। तो दोस्तों इस टाइप के जब भी क्वेश्चंस आएंगे हम सबसे पहले ये देखेंगे कि हमें किसके बारे में पूछा है। मतलब यहाँ देखिए how woman related to Mayank, मतलब बात किसकी पूछी है, वुमन की। तो ऑब्वियसली जो ऑप्शन होगा हमारे पास वो क्या होगा, फीमेल का ऑप्शन। तो मेल वाले ऑप्शन क्या कर देंगे हम, ऑटोमेटिक एलिमिनेट। तो यहाँ देखें हम एक फादर और एक हस्बैंड, दोनों ही मेल वाले ऑप्शन थे, तो क्या करते हैं हमने दोनों को एलिमिनेट। मतलब फाइनल आंसर या तो सेकंड होगा या हमारा थर्ड होगा। अब ऐसे क्वेश्चन को करने की स्ट्रेटेजी क्या होती है, सबसे पहले हम ये देखेंगे इन क्वेश्चंस में कि बोल कौन रहा है। मतलब कि pointing to a woman Mayank said, यहाँ देखें मयंक बोल रहा है तो हम मयंक को बना लेंगे। अब आगे का क्वेश्चन हम क्या कर लेंगे, रेस्ट छोड़ देंगे। अब हम वर्ड पकड़ेंगे कौन सा, माई। क्यों? क्योंकि माई किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, मयंक को। तो मयंक क्या बोल रहा है, my wife's grandfather's only child. मतलब कि मयंक की जो वाइफ है उसके ग्रैंडफादर, मयंक की वाइफ के ग्रैंडफादर कौन होंगे, फादर के फादर। मतलब ये हो गया मयंक की वाइफ के ग्रैंडफादर। इनकी ओनली चाइल्ड, इनकी ओनली चाइल्ड कौन हो जाएगी, यही हो जाएंगे। मतलब मयंक की वाइफ के फादर क्या हो जाएंगे, इनकी ओनली चाइल्ड। अब माई से लेकर यहां तक का हमारा स्टेटमेंट हो गया। अब हम यहां से रिवर्स चलेंगे। अब क्या पूछा हमने, she is the only daughter. कौन शी, किसकी बात हो रही थी, वुमन की। क्यों? क्योंकि किसकी तरफ देख के बोले थे हम, वुमन की। तो she is the only daughter, मतलब इनकी इकलौती डॉटर कौन होगी, ये खुद वुमन, मतलब इनकी इकलौती डॉटर कौन आ रही, वुमन। तो इसका रिलेशन क्या है मयंक से, how woman related to Mayank. तो इसका रिलेशन मयंक से क्या है, ये तो मयंक की कौन है, वाइफ है। मतलब ऑप्शन हम कौन सा देख लेंगे, हमारा थर्ड वाला। तो इस तरीके से हमने फाइनल आंसर इसका निकाल लिया है। तो देखा दोस्तों इस तरीके के क्वेश्चन को करने की स्ट्रेटेजी क्या होगी। सबसे पहले हम देखेंगे कि किसके बारे में पूछा है, अगर मेल है फीमेल है तो हम उस हिसाब से ऑप्शन से एलिमिनेट कर देंगे उन्हें। अब हम शुरुआत कहां से करेंगे कि कौन बोल रहा है। तो यहाँ इस क्वेश्चन में देखा मयंक बोल रहा है। अब मयंक के बाद में हम वर्ड कौन सा पकड़ेंगे, माई। क्यों? क्योंकि वो माई रिप्रेजेंट किसको करेगा, मयंक को। तो हमने पूरे क्वेश्चन को छोड़ दिया, हमने वर्ड पकड़ा माई। माई से जो पूरा क्वेश्चन था उसे हमने पहले ड्रॉ करा, फिर हम माई के बाद से पीछे चले। तो इस हिसाब से क्वेश्चन को करने की स्ट्रेटेजी है। हम कुछ क्वेश्चंस और देख लेते हैं ताकि आपको और इजीली अच्छे से समझ में आ जाए।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, pointing to a man a woman said that his father in law's father is my father in law, how the man related to woman. और ये चार ऑप्शन है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों हम कि हमें पूछा क्या है, how the man related to woman, मतलब बात हो रही मैन की, तो हम जो हमारे ऑप्शन होंगे उसमें क्या होंगे, मेल वाले ऑप्शन होंगे, मतलब फीमेल वाला ऑप्शन क्या कर देंगे हम एलिमिनेट, मतलब थर्ड और फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा एलिमिनेट हो जाएगा। मतलब फाइनल आंसर या तो फर्स्ट होगा या सेकेंड होगा। तो स्टार्ट करें हम, हमारा तरीका वही होगा कि सबसे पहले वो देखेंगे कि कौन बोल रहा है। Pointing to a man a woman said, मतलब बात कौन कर रहा है, वुमन। तो यहाँ हम सबसे पहले वुमन को ड्रॉ कर लेंगे। अब रेस्ट क्वेश्चन हम छोड़ देंगे, हम my word पकड़ेंगे। My father in law, my किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वुमन को। तो my father in law मतलब वुमन के फादर इन लॉ। तो वुमन के फादर इन लॉ कैसे होंगे कि वुमन के कोई हस्बैंड होंगे और इस हस्बैंड के कौन होंगे, फादर। तो यही तो होंगे वुमन के फादर इन लॉ। अब माई से हमने कंप्लीट कर लिया। अब हम पीछे आए तो पीछे से देखे हमारा वर्ड बना his father in law's father. अब ये बंदा जो होगा वो कौन होगा, फादर इन लॉज फादर, किसका, मैन का। तो हम यहाँ मैन को ड्रॉ कर लेते हैं। अब मैन के फादर इन लॉज फादर किस हिसाब से होंगे कि मैन की कौन होगी, एक वाइफ होगी, और इस वाइफ के फादर के फादर होंगे फादर इन लॉ। मतलब कि यहाँ देखिए ये जो बंदा है ये कौन हो जाएगा, वाइफ का फादर। तो हो गया मैन का फादर इन लॉज फादर। तो इस हिसाब से हमने देखा कि फाइनल हमारा ट्री डायग्राम बन चुका है। अब यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है how the man related to women, ये मैन वुमन से क्या रिलेट कर रहा है। तो यहाँ देखिए कि वुमन की हो जाएगी डॉटर और डॉटर का ये हस्बैंड, मतलब फाइनली देखिए कि वुमन का मैन कौन हो रहा है हमारा सन इन लॉ। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा हमारा 2, जो कि इसका फाइनल आंसर है। तो इस हिसाब से हम ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। अब हम एक नेक्स्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, pointing to a man a lady said that he is the father of my mother's daughter's only brother, how is man related to lady. तो अगेन दोस्तों हम यहाँ पर देखेंगे कि किसके बारे में पूछा है। तो यहाँ देखें हमारे पास कि how is man related to lady, मतलब मैन के बारे में पूछा है। तो ऑप्शन में देख लेंगे कि जो भी फीमेल वाला ऑप्शन होगा वो एलिमिनेट कर देंगे। बट अब यहाँ देखिए कि चारों ऑप्शन ही क्या आएंगे मेल के, तो हमें पूरा पूरा इसे सॉल्व करना पड़ेगा। तो सॉल्व करने की स्ट्रेटेजी वही है कि सबसे पहले ये देखेंगे कि कौन बोल रहा है। तो pointing to a man a lady said, मतलब लेडी बात कर रही है तो लेडी लिख लेते हैं हम। अब लेडी के बाद हम रेस्ट क्वेश्चन छोड़ देंगे, हम वर्ड पकड़ेंगे माई। क्यों? क्योंकि ये माई किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, लेडी को। अब my mother's daughter's only brother, मतलब माई कौन होगी, लेडी। तो लेडी की मदर्स डॉटर्स ओनली ब्रदर, तो लेडी की मम्मी कौन होगी, ये। तो लेडीज मदर्स डॉटर्स, तो लेडी की मम्मी ये होगी, तो मम्मी की डॉटर कौन होगी, खुद लेडी। अब यहाँ देखें ओनली ब्रदर, तो इस लेडी का ब्रदर कौन हो जाएगा, हम यहाँ बना लेते हैं।
अब देखिए माई से लेकर यहां तक का स्टेटमेंट कंप्लीट हो गया। अब हम पीछे चलते हैं, he is the father. He कौन रिप्रेजेंट कर रहा है? मैन को, मतलब मैन कौन है? इसका फादर, मतलब इसका फादर कौन है? मैन। तो यहां पर हम मैन को बना लेते हैं, तो ये हो गया he is the father, किसका? इसका। अब फाइनली हमने पूछा क्या है कि how is man related to lady, मतलब मैन क्या रिलेट कर रहा है लेडी को। तो दोस्तों देखिए ये जो हैगा वो मैन का क्या हैगा? सन, और ये सन की कौन है? ये सिस्टर है। तो इस हिसाब से मैन कौन हो गया? इसका फादर हो गया। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा हमारा? फोर्थ। तो इस हिसाब से दोस्तों हम पॉइंटिंग टू अ पर्सन वाले क्वेश्चन इतनी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों आज का सेशन हमारा ब्लड रिलेशन के ऊपर, जिसमें हमने पॉइंटिंग टू अ पर्सन वाले टाइप के क्वेश्चंस देखे। तो होप सो आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ चुकी होगी, आपके इससे रिलेटेड सारे डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे। तो ये कुछ क्वेश्चंस है जिनके आंसर्स आपको मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को एक बार लाइक कीजिएगा। तब तक के लिए thank you.